नमस्कार। श्रीमद् Valmiki Ramayan अखंड पाठ के अंतर्गत आज हम पढ़ने जा रहे हैं अष्टसप्ततितमः सर्ग, अठहत्तरवां सर्ग युद्धकांड से। आज के सर्ग में है रावण की आज्ञा से अब मकराक्ष का युद्ध के लिए प्रस्थान। चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। निकुंभम निहतम श्रुत्वा कुंभम च विनिपातितं रावणः परमामर्षि प्रजज्वालानलो यथा। नैररितः क्रोधशोकाभ्यां द्वाभ्यां तु परिमूर्छितः। खरपुत्रं विशालाक्षं मकराक्षं चोदयत्। गच्छ पुत्र मया ज्ञप्तो बलेनाभिसमन्वितः। राघवं लक्ष्मणं चैव जहितौ सवनौकसौ। रावणस्य वचः श्रुत्वा शूरमानी खरात्मजः बाढमित्यब्रवीदृष्टो मकराक्षो निशाचरम्। सोऽभिवाद्य दशग्रीवं कृत्वा चापि प्रदक्षिणम्। निर्जगाम गृहाच्छुभ्राद्रावणस्याज्ञया बली। तो निकुंभ और कुंभ को मारा गया सुनकर रावण को बड़ा क्रोध आया और वो आग के समान जल उठा। रावण ने क्रोध और शोक दोनों से व्याकुल हो विशाल नेत्रों वाले खर पुत्र मकराक्ष से कहा, बेटा, मेरी आज्ञा से विशाल सेना के साथ जाओ और बंदरों सहित उन दोनों भाई राम और लक्ष्मण को मार डालो। तो रावण की यह बात सुनकर अपने को शूरवीर मानने वाले खरपुत्र मकराक्ष ने हर्षपूर्वक कहा, बहुत अच्छा। फिर उस बली वीर ने निशाचर राज रावण को प्रणाम करके उसकी परिक्रमा की और उसकी आज्ञा लेकर वह उज्जवल राजभवन से बाहर निकला। समीपस्थं बलाध्यक्षं खरपुत्रो अब्रवीत् वचः रथमानीयतां तूर्णं सैन्यं त्वानीयतां त्वरा। तस्य तद्वचनं श्रुत्वा बलाध्यक्षो निशाचरः स्यन्दनं च बलं चैव समीपं प्रत्यपादयत्। प्रदक्षिणं रथं कृत्वा समारुह्य निशाचरः सूतं सञ्चोदयामास शीघ्रं वैरथमावह। अथ तान् राक्षसान् सर्वान् मकराक्षो अब्रवीदिति।
यूयं सर्वे प्रयुध्यध्वं पुरस्तान्मम राक्षसाः। तो मकराक्ष चल दिया है श्री राम से युद्ध के लिए। तो जब वो निकला तो पास ही सेनाध्यक्ष खड़ा था। तो खर के पुत्र ने उससे कहा कि सेनापति शीघ्र रथ ले आओ और तुरंत ही सेना को भी बुलवाओ, अभी मुझे युद्ध भूमि में प्रस्थान करना है। तो मकराक्ष की यह बात सुनकर निशाचर सेनापति ने रथ और सेना उसके पास लाकर खड़ी कर दी। तब मकराक्ष ने रथ की प्रदक्षिणा की और उस पर आरूढ़ होकर सारथी को आदेश दिया कि रथ को शीघ्रता पूर्वक ले चलो। इसके बाद मकराक्ष ने समस्त राक्षसों से कहा, यह निशाचरों, तुम लोग मेरे आगे रहकर युद्ध करो। अहं राक्षस राजेन रावणेन महात्मना आज्ञप्तः समरे हन्तुं तावुभौ रामलक्ष्मणौ। अद्य रामं वधिष्यामि लक्ष्मणं च निशाचराः। शाखामृगं च सुग्रीवं वानरांश्च शरोत्तमैः। अद्य शूलनिपातैश्च वानराणां महाचमूं प्रदहिष्यामि सम्प्राप्तां शुष्केन्धनमिवानलः। मकराक्षस्य तच्छ्रुत्वा वचनं ते निशाचराः। सर्वे नानायुधोपेता बलवन्तः समाहिताः। आगे कहता है मकराक्ष अपने सैनिकों से कि मुझे महामना राक्षस राज रावण ने समर भूमि में राम और लक्ष्मण दोनों भाइयों को मारने की आज्ञा दी है। राक्षसों, आज मैं राम लक्ष्मण वानर राज सुग्रीव तथा दूसरे दूसरे वानरों का अपने उत्तम बाणों द्वारा वध करूँगा। जैसे आग सूखी लकड़ी को जला देती है, उसी प्रकार आज मैं शूलों की मार से सामने आई हुई वानरों की विशाल वाहिनी को दग्ध कर डालूँगा, जला डालूँगा। मकराक्ष का यह वचन सुनकर अब नाना प्रकार के अस्त्र शस्त्रों से संपन्न वे समस्त बलवान निशाचर युद्ध के लिए सावधान हो गए, तत्पर हो गए। ते कामरूपिणः क्रूरा दंष्ट्रिणः पिङ्गलेक्षणाः मातङ्गा इव नरदन्तो ध्वस्तकेशा भयावहाः। परिवार महाकाया महाकायं खरात्मजम् अभिजग्मुस्ततो हृष्टाश्चालयन्तो वसुन्धराम्।
शङ्खभेरी सहस्राणामाहतानां समन्ततः क्ष्वेलिता स्फोटितानां च तत्र शब्दो महानुभूत्। प्रभ्रष्टोऽथ करात्तस्य प्रतोदः सारथेस्तदा पपात सहसा दैवा ध्वजस्तस्य तु राक्षसः।
तो रावण की सेना में सभी सैनिक राक्षस सबके सब इच्छानुसार रूप धारण करने वाले थे, क्रूर स्वभाव के थे। उनकी दाढ़ें बड़ी बड़ी और आँखें भूरी थीं, उनके केश सब ओर बिखरे हुए थे, इसलिए वे बड़े भयानक दिखाई पड़ रहे थे। हाथी के समान चिंघाड़ते हुए वे विशालकाय निशाचर खर के पुत्र महाकाय मकराक्ष को चारों ओर से घेर कर पृथ्वी को कंपाते हुए बड़े हर्ष के साथ युद्ध भूमि की ओर चल दिए। उस समय चारों ओर सहस्त्रों शंखों की ध्वनि हो रही थी, हजारों डंके पीटे जा रहे थे। योद्धाओं के गर्जने और ताल ठोंकने की आवाज भी उनके साथ मिली हुई थी। इस प्रकार वहां बड़ा भारी कोलाहल मच गया था। उस समय मकराक्ष के सारथी के हाथ से चाबुक छूटकर नीचे गिर पड़ा और दैववश उस राक्षस का ध्वज भी सहसा धराशायी हो गया।
तस्य ते रथ संयुक्ता हया विक्रम वर्जिताः चरणैराकुलैर्गत्वा दीनाः शास्त्रमुखाययुः। प्रवाति पवनस्तस्मिन् सपांसुः खरदारुणः निर्याणे तस्य रौद्रस्य मकराक्षस्य दुर्मतेः। तानि दृष्ट्वा निमित्तानि राक्षसा वीर्यवत्तमाः अचिन्त्य निर्गताः सर्वे यत्र तौ रामलक्ष्मणौ। घनगज महिषाङ्ग तुल्यवर्णाः समरमुखेष्वसकृत् गदासि भिन्नाः। अहमहमिति युद्धकौशलास्ते रजनीचराः परिबभ्रमुर्मुहस्ते।
तो मकराक्ष के रथ में जुते हुए घोड़े अब विक्रम रहित हो गए। वे अपनी नाना प्रकार की विचित्र चालें भूल गए। पहले तो कुछ दूर तक आकुल लड़खड़ाते हुए पैरों से वो गए, फिर ठीक से चलने लगे, परंतु भीतर से वे बहुत दुखी थे। उनके मुख पर आँसू की धारा बह रही थी। दुष्ट बुद्धि वाले उस भयंकर राक्षस मकराक्ष की यात्रा के समय धूल से भरी हुई दारुण एवं प्रचंड वायु चलने लगी थी।
उन सब अपशकुनों को देखकर भी वे महाबलशाली राक्षस उनकी कोई परवाह न करके सब के सब उस स्थान पर गए जहाँ श्री राम और लक्ष्मण विद्यमान थे। उन राक्षसों की अंग कांति मेघ, हाथी और भैंसों के समान काली थी। वे युद्ध के मुहाने पर अनेक बार गदाओं और तलवारों की चोट से घायल हो चुके थे। उनमें युद्ध विषयक कौशल विद्यमान था। वे निशाचर, पहले मैं युद्ध करूँगा, पहले मैं युद्ध करूँगा, ऐसा बारंबार कहते हुए वहाँ सब ओर चक्कर लगाने लगे। तो मकराक्ष युद्ध में पहुँच चुका है। श्री राम से सीधे सीधे टक्कर लेने के लिए चला है। अगले सर्ग में हम देखेंगे उन दोनों के बीच का युद्ध और उससे जुड़ी घटनाएँ। तो इस प्रकार यहाँ पर श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के युद्ध कांड में अठहत्तरवां सर्ग पूरा होता है। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकिये आदि काव्ये युद्धकांडे अष्टसप्ततितमः सर्गः। ॐ श्री सीतारामचन्द्राभ्यां नमः।